जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास दस यूपी बोर्ड की प्रश्नावली 3.3 का सवाल हल करेंगे, जिसका स्क्रीनशॉट आपको इस वीडियो में दिखाई दे रहा होगा। इतने सवालों को हम लोग आज की इस वीडियो में हल करने वाले हैं। यहाँ पे हमने दो सवाल लिख लिया है, जो कि कुछ इस प्रकार से है। सवाल ने बोला है कि निम्न रैखिक समीकरण युग्म को Pratisthapan vidhi से हल कीजिए। यहाँ पे हमने दो सवाल लिखे हैं, जो कि x plus Y बराबर चौदह, x minus Y बराबर चार। दूसरा सवाल है s minus T बराबर three, s by three plus t by two बराबर सिक्स। इन दोनों सवालों को पहले हल करते हैं, इसके पश्चात बारी बारी से सभी सवालों को हल करेंगे। चलिए देखते हैं। यहाँ पहला सवाल है x plus Y बराबर चौदह, दूसरा है x minus Y बराबर चार। दोस्तों करते क्या है कि यहाँ पे x या y का मान सबसे पहले निकाल लेते हैं, यानी कि इसको मानते हैं समीकरण एक और इसको मानते हैं समीकरण दो। अब लिखते हैं कि समीकरण एक को लेने पर, यानी कि समीकरण एक को लेने पर, अब हम लोग समीकरण एक को लेकर के x का मान निकाल लेंगे, यानी कि हमने यहाँ पे समीकरण एक को ले लिया, x plus Y बराबर चौदह है। इस प्रकार से x बराबर हो जाएगा चौदह, ये वाला y plus में है, इसको लाएंगे इधर हो जाएगा माइनस में, यानी कि चौदह माइनस वाई हो जाएगा। इस प्रकार से हमने x का मान निकाल लिया। अब क्या करेंगे कि लिखेंगे x का मान समीकरण दो में रखने पर, यानी कि x का मान समीकरण दो में रखने पर, इस प्रकार से हमने लिख लिया। अब क्या करेंगे, समीकरण दो यहाँ पे है, कितना है x minus Y बराबर चार। तो क्या करेंगे कि x का मान हम लोग को मिल चुका है चौदह माइनस वाई, तो जहाँ पे x होगा वहाँ पे हम लोग रखेंगे चौदह माइनस वाई, यानी कि यहाँ पे x है तो इसके स्थान पे रखेंगे चौदह माइनस वाई, ये वाला माइनस वाई अपने स्थान पे बराबर चार। अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे चौदह माइनस वाई, ये वाला माइनस वाई बराबर चार, माइनस वाई माइनस वाई हो जाएगा माइनस टू वाई बराबर चार। ये वाला चौदह प्लस में है, इसको लाएंगे इधर हो जाएगा माइनस में, यानी कि माइनस टू वाई बराबर माइनस प्लस घटेगा, जब चौदह में से घटेगा चार तो बचेगा कितना, माइनस दस। इस प्रकार से हो जाएगा माइनस माइनस प्लस वाई बराबर दस बट्टा दो, यानी कि ये वाला दो है गुणा में, इधर आएगा तो हो जाएगा भाग में, यानी कि दो पच्चे दस। इस प्रकार से y का मान मिल गया कितना, पाँच। अब लिखेंगे हम लोग y का मान x में रखने पर, यानी कि यहाँ पर x बराबर था चौदह माइनस वाई, तो यहाँ पे y का मान मिल चुका है, तो हम लोग यहाँ पे y का मान रख देंगे तो इस प्रकार से x का मान भी मिल जाएगा। तो लिखेंगे हम लोग y का मान, y का मान x में रखने पर, इस प्रकार से यहाँ पे x बराबर चौदह माइनस वाई है, तो यहाँ पे हम लोग y के स्थान पे रख लेंगे कितना, पाँच, तो हो जाएगा x बराबर चौदह में घटेगा पाँच तो बचेगा नौ। इस प्रकार से x का मान नौ और y का मान पाँच मिल गया। तो आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको सवाल नंबर पहला बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गई है। अब हम लोग सवाल नंबर दूसरा देखेंगे। यहाँ पे दूसरा सवाल है यस माइनस टी बराबर तीन, यस बटे तीन प्लस टी बटे दो बराबर सिक्स। दोस्तों इसको लगाने से पहले हम पहले सवाल को मिटा लेते हैं। अब दोस्तों हमने पहले सवाल को लगा लिया है, अब करेंगे हम लोग सवाल नंबर दूसरा। सवाल नंबर दूसरा है यस माइनस टी बराबर थ्री, यस बटे तीन प्लस टी बटे दो बराबर सिक्स। दोस्तों यहाँ पे आपको जो पहला समीकरण है आपको बहुत आसान लग रहा है कि यस माइनस टी बराबर थ्री है, लेकिन दूसरा वाला के बट्टे में है तो बट्टे में देखने के बाद ही आपको कठिन लगता है। तो हम लोग उसको क्या करते हैं, सिंपल बना लेते हैं, यानी कि इसका गुणा इधर टू यस, इसका गुणा इधर हो जाएगा थ्री टी बटे तीन दूना छः, यानी कि आपको भिन्न के जोड़ की तरह इसका गुणा इधर, इसका इधर, नीचे का नीचे कर लेना है, बराबर हो जाएगा सिक्स। अब आपको पता होगा कि जो संख्या इधर होता है भाग में, इधर आएगा तो हो जाएगा गुणा में, यानी कि ये वाला है भाग में, अगर इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा गुणा में, यानी कि यहाँ से ख़त्म हो जाएगा। इस प्रकार से हमने लिख लिया है दोस्तों। आप एक लाइन और बढ़ा लीजिएगा और लिख लीजिएगा। अब क्या हो जाएगा, अब हो जाएगा two S plus three T बराबर छः छक्का छत्तीस। इस प्रकार से मैं लिख लेता हूँ छः छक्का छत्तीस। अब क्या करेंगे कि हम लोग सेम पहले की तरह, यानी कि इसको मान लेंगे समीकरण एक, इसको मान लेंगे समीकरण दो। अब क्या करेंगे कि लिखेंगे समीकरण एक से, यानी कि समीकरण एक को लेने पर, एक को लेने पर। इस प्रकार से आप यहाँ पे लिखेंगे यस माइनस टी बराबर तीन, यह है समीकरण एक। तो क्या करेंगे, यहाँ पे निकालेंगे यस का मान, तो हो जाएगा यस बराबर तीन, ये वाला माइनस में टी है, इसको लाएंगे इधर हो जाएगा प्लस में टी, यानी कि यस का मान निकल गया कितना, यस का मान निकल गया थ्री प्लस टी। इस प्रकार से आप यस का मान समीकरण दूसरे में रख लेंगे, यानी कि ये वाला समीकरण दूसरा हो जाएगा, यहाँ पे दूसरा, इसको मान लीजिए तीसरा। इस प्रकार से तो हम लोग लिखेंगे कि यस का मान, यस का मान समीकरण तीन में रखने पर। इस प्रकार से हम लोग यस का मान समीकरण तीन में रख लेंगे। ध्यान दीजिएगा, समीकरण तीन है two S plus three T बराबर छत्तीस। अब जहाँ पे यस है वहाँ पे हम लोग रखेंगे थ्री प्लस टी, यानी कि टू अपने स्थान पे, यस के स्थान पे रखना है कितना, थ्री प्लस टी, ये वाला प्लस अपने स्थान पे थ्री टी बराबर छत्तीस, यानी कि ये वाला दो गुणा में है तो कोष्टक के अंदर दोनों संख्याओं में गुणा करेगा, कितना हो जाएगा, दो तीन छः प्लस टू जब गुणा करेगा टी में तो हो जाएगा two T plus three T बराबर छत्तीस, यानी कि कितना हो जाएगा तीन दो पाँच, यानी कि फाइव टी बराबर छत्तीस। ये वाला प्लस में सिक्स है, इसको लाएंगे इधर हो जाएगा माइनस में सिक्स, यानी कि फाइव टी बराबर हो जाएगा तीस। इस प्रकार से टी बराबर हो जाएगा तीस बट्टा पाँच, यानी कि ये वाला पाँच है गुणा में इधर आएगा तो हो जाएगा भाग में पाँच छक्का तीस। इस प्रकार से हम लोग को टी का मान मिल गया कितना, छः। तो क्या करेंगे, लिखेंगे टी का मान यस में रखने पर, यानी कि यहाँ पे हम लोग को टी का मान मिल गया है तो हम लोग टी का मान यहाँ पे रख देंगे तो यस का मान भी मिल जाएगा। इस प्रकार से आपको लिखना होगा टी का मान, टी का मान यस में रखने पर, यस में रखने पर। अब कितना है, यस बराबर थ्री प्लस टी, यानी कि यस बराबर थ्री अपने स्थान पे, टी का मान आ गया है सिक्स, तो हो जाएगा यस बराबर छः तीन नौ। इस प्रकार से हम लोग को यस और टी का मान मिल गया। कितना मिल गया, टी का मान मिल गया है सिक्स और यस का मान नाइन। इस प्रकार से उम्मीद करता हूँ कि आपको दूसरे सवाल भी बहुत ही आसानी से समझ में आ गई है। दोस्तों यदि ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और bell icon प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो आगे भी मिलती रहे। इसी प्रकार से चलिए हम लोग करते हैं सवाल नंबर तीसरा और चौथा। इसी प्रकार से बारी बारी सभी सवाल को हम लोग हल करेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा।